हल सश्टी ललही चठ ललाई चठ हर चठ बल्राम जैनती दोहजार चौविस कभ है हलो एव्रीवन वेल्कम बैक टू मैं चानल कुछ ओफिशल आवर योर चैनल कैसो आप लोग है वोपसो आप लोग बहुत अच्छे होंगे अगर आप मेरे चैनल पर पहली बाला हो तो प्ली हल सश्टी हर चठ ललाई चठ बल्राम जैनती जो दोहजार चौविस में हो कभ मनाया जाएगा लिए ये दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है भादर पद की क्रिश्न पक्ष की सश्टी को स्री क्रिश्न के बड़े भाई बल्राम जी का जन्म हुआ बल्राम जी को बलदेव बल्भद्र, हलधार, हलाई युद्ध और संसकार के रूप में भी जाना जाता है बल्राम जी को सेश्ट नाग का अवतार माना जाता है कुछ लोग माता सीता का जन्म दिवस इसी तिथी को मनाते हैं बल्राम जी का प्रथम शस्त्र हल तथा मुसल है इसलिए इन्हें हलधर भी कहते हैं इन्ही के नाम पर इस पर्व का नाम हल सस्टी कहा जाता है हमारे देश के पुर्वी जिलों में इसे ललाई छट भी कहते हैं इस दिन महुए की दातून करने का विधान है इस व्रत में हल द्वारा जुता हुआ फल तथा अन्ने का प्रियोग वर्जित होता है इस दिन गाई का दूध दही का प्रियोग भी वर्जित है बहस का दूध वदही का प्रियोग किया जाता है पूजा का विधान हर छट के दिन प्रातह का लशनान आदी के पस्याचात प्रिथवी को लीप कर एक छोटा सा तलाब बनाया जाता है जिसमें जरवेरी पलास इक साखा बांध कर बनाई गई हर छट को गार देते हैं और इसकी पूजा की जाती है पूजन में सतंजा, गेहुं, चना, धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, जौ, आदी का भुना हुआ लावा चढ़ाया जाता है हल्दी में रंगा हुआ वस्त्र तथा सुहाग समागरी भी चढ़ाई जाती है पूजन के बाद निम्न मंत्र से प्राथ्रा की जाती है गंगा के द्वारे पर कुशावते विलव के नीली परवत सनात्य कनखले देवी हर संधवती पतिम ललीते सुभे देवी सुख सोभागे दाइनी अनन्तह धे देवी सोभागे हुम तुम्भ नमो नमह अर्थ हे देवी तापनी गंगा द्वारा कुशावर्त विलवक नील परवत और कनखल तीर्थ में सनान करके भगवान संकर को पति रूप में प्राप्त किया है सुख और सुभागे देने वाली ललिता देवी आपको बारंबार नमसकार है आप मुझे अचल सुहाग दीजिए सस्टी हर छट बलराम जैनती 2024 रवी वार 25 अगस्त को मनाया जाएगा उद्या तिथी मानने होने के कारण मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेर करना विलकुल न भूला थैंक्स पर वाचिंग कीप सपोर्ट